संडे को फन डे में बदलते हुए आज बनाते हैं मज़ेदार भटूरे वाले छोले। अब लॉकडाउन हो या कर्फ्यू, घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब हम घर पर ही बना सकते हैं मार्केट स्टाइल जैसे छोले। अपने छोलों में बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट लाने के लिए इस रेसिपी को एंड तक देखें। इस वीडियो में मैं आपके साथ सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी छोले बनाने के। वीडियो को शुरू करने से पहले SG Foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी रेसिपी। यहाँ पे इन्हें एक कटोरी kabuli chole लिए हैं, 200 ग्राम यानी। इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। इसे पिंडी छोले भी बोलते हैं, छोटे वाले, मार्केट वाले यही वाले छोले लेते हैं, आप चाहें तो कोई और भी ले सकते हैं। छोलों को अच्छे से धोने के बाद एक बड़े बर्तन में डाल के पानी डाल के भीगने के लिए छोड़ देंगे overnight और एक प्लेट से ढक देंगे। अब इसकी ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे चार टमाटर, डेढ़ hari mirch और adrak का टुकड़ा छोटा सा, इन सबको काट के हम एक मिक्सी में ग्राइंड करने के लिए डाल देंगे। ये सारे Ingredients को मिक्सी में ग्राइंड करके एक प्योरी रेडी कर लेंगे। रेडी है ये प्योरी। अब लेनी है एक कढ़ाई और उसमें ऐड करना है दो टेबलस्पून मेल्टेड ghee. जब तक ये मेल्ट हो रहा है मीडियम फ्लेम रखेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर hing, एक चौथाई टीस्पून ajwain. Ajwain का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और छोले में ये बहुत फ़ायदा करती है। एक चौथाई टीस्पून ही ज़ीरा। आज हम बिना प्याज के ये ग्रेवी बना रहे हैं, तो इसमें ऐड कर देंगे जो हमने रेडी की थी tomato प्योरी। अगर आप प्याज के साथ ये ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो दो प्याज medium size के चॉप करके इसमें पहले अच्छे से भून लें, फिर इसमें tomato प्योरी डालें। अब हम ऐड करेंगे बाकी सारे मसाले। एक टीस्पून dhaniya powder, आधा टीस्पून lal mirch, ये तीखी वाली lal mirch है। और अच्छा कलर लाने के लिए और थोड़ा सा तीखापन और बढ़ाने के लिए आप आधा टीस्पून देगी मिर्च भी और डाल सकते हैं। अब इस छोले की जान chole masala डालेंगे डेढ़ से दो टीस्पून के करीब। मैंने यहाँ पे एवरेस्ट का chole masala यूज़ किया है इस रेसिपी में। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस रेसिपी में एवरेस्ट के छोले मसाले का। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे Ingredients और मीडियम से लो फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। साथ ही साथ डालेंगे आधा टीस्पून kasturi methi.
इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। किसी को बताइएगा मत, अब मैं आपके साथ तीन इंग्रेडिएंट शेयर करने वाली हूँ इस रेसिपी की जान मार्केट स्टाइल जैसे छोले बनाने के लिए। आधा टीस्पून भुना जीरा, आधा ही टीस्पून kala namak और आधा टीस्पून anaardana. मैं आपको बता रही हूँ, आप किसी और को मत बताइएगा। अच्छे से सारे Ingredients को मिक्स कर लेंगे और ये हमारा मसाला रेडी हो गया है। देख सकते हैं आप, साइडों से घी निकलने लग गया है, तो मतलब मसाला रेडी है। 10 से 15 मिनट लगे होंगे हमें मसाला भुनने में। जो छोले हमने भिगोए थे उसे कुकर में डालेंगे और एक टीस्पून नमक डाल के इसे हाई फ्लेम पर उबाल आने देंगे। जो भी ये उबाल आने पे झाग आ रहा है, ये सारी झाग हम निकाल देंगे। ये झाग बहुत ही नुकसान करती है, हमारे जो जॉइंट पेन्स होते हैं वो इसी की वजह से होते हैं ओवर द टाइम पीरियड। तो ये मैं आपको बहुत ही अच्छी टिप दे रही हूँ। ये सारा झाग जो आ रहा है वो सब निकाल देंगे। और इसमें हम जो कालापन आता है बाज़ार जैसे छोलों में, उसके लिए हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं आंवला। आधा आंवला लेंगे और वो ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद विसल लगाने के लिए इसे बंद कर देंगे। हाई फ्लेम पर दो विसल आने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे और 15 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। जैसे ही विसल निकल जाए 15 मिनट के बाद तो इसे ओपन करके देख लेंगे कि हमारे जो छोले हैं वो अच्छे से पक गए हैं या नहीं। हाथ से दबा के देखिए बिल्कुल तैयार हैं। अब जो छोले हैं उसे थोड़ा सा घोट देंगे ताकि जो बाज़ार जैसा गाढ़ापन है वो आ जाए। साथ ही साथ इसमें डालेंगे ग्रेवी जो हमने रेडी की थी tomato की, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और 10 से 15 मिनट करीब इसे मीडियम से लो फ्लेम पर पकाएँगे। मैं इसमें ऐड करूँगी 100 ग्राम तकरीबन पनीर। इसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 10 से 15 मिनट मीडियम से लो फ्लेम पर पकाना है। बीच-बीच में स्टर करते रहिएगा और बिल्कुल तले से स्टर करिएगा ताकि ये जो छोले हैं वो लगे ना और ग्रेवी बहुत ही अच्छे से पक जाए। इसे पकते पकते 15 मिनट हो चुके हैं और रेडी हैं हमारे छोले। मैंने इसे 2 मिनट के लिए ढक के भी रखा था ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाएं छोले में। सर्व करें ये छोले भटूरे के साथ, जिसका लिंक मैं इस रेसिपी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर करूंगी। बताइएगा ज़रूर मुझे कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी, कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा अपने फीडबैक। मिलूंगी अगली बार ऐसी ही टेस्टी और माउथ वाटरिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.